इस वेडियो में मैं आपको बताऊँगा आप किस तरह सैंसंग जेटी यी 12-15 मुबाइल में किस तरह अलार्म वॉल्यूम कम या जादा कर सकते हैं आईए जानते हैं तो आपको सबसे पहले मीनू में जाना है उसके बाद आपको अलाराम सेलेक करना है फिर आपको जिस टाइम पे आपने अलाराम सेट किया उसे सिलेक करना है और यहाँ पर नीचे आना है यहाँ आपको दिखेंगा अलार्म वॉल्यूम तो आप इस बटन से जादा कर सकते हैं और इस बटन से कम कर सकते हैं तो मैं आपको कम या जादा करके दिखाता हूँ कम या जादा करने के बाद आपको आप्शन्स में जाना है और नीचे आना है सेव पर ओके कर लेना है इस तरह आप अलार्म वॉल्यूम एड़्जेस्ट कर सकते हैं